16 मार्च की सभा में देश विदेश के समाचार लेकर गुरजिंदर सग्गू के साथ मैं हूँ चिन्मय दीक्षित। यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के विरोध में जापान द्वारा रूस पर थोपे गए प्रतिबंधों में इजाफा करते हुए जापान सरकार व्यापार के लिए रूस को प्रदत्त सबसे पसंदीदा राष्ट्र का दर्जा रद्द करेगी। प्रधानमंत्री किशिदा फुमियो ने बुधवार शाम एक समाचार सम्मेलन में ये खुलासा किया। इस कदम से जापान को होने वाले रूसी आयात पर अधिक शुल्क प्रभावी होंगे। जापान ने रूस को होने वाले अर्धचालकों और अन्य उन्नत प्रौद्योगिकी उत्पादों के निर्यात पर पहले ही प्रतिबंध लगाया हुआ है। मध्य यूरोप के तीन देशों के नेताओं ने वोलोदिमीर जेलेंस्की से मिलने के लिए कीव की यात्रा कर यूक्रेन के प्रति अपना समर्थन दर्शाया है। चेक गणराज्य, पोलैंड और स्लोवेनिया के प्रधानमंत्रियों ने रेलगाड़ी से ये यात्रा की। तीनों देश यूरोपीय संघ के सदस्य हैं। उन्होंने पहले यूरोपीय संघ के अन्य नेताओं से परामर्श किया था और यूक्रेनी संप्रभुता और स्वतंत्रता के लिए संपूर्ण संघ के समर्थन की पुष्टि करने के उपाय के रूप में इस यात्रा का निर्णय लिया। जेलेंस्की ने आभार व्यक्त करते हुए इस यात्रा को समर्थन का एक शक्तिशाली प्रमाण बताया। पोलैंड के प्रधानमंत्री मैट्यूज मोराविकी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया कि कीव वो स्थान है जहाँ भविष्य अधर में है। संयुक्त राष्ट्र शरणार्थी एजेंसी यानी यूएनएचसीआर का कहना है कि रूस के आक्रमण के कारण यूक्रेन से पलायन करने वाले लोगों की संख्या मंगलवार तक 30 लाख से अधिक हो गई है। यूएनएचसीआर कार्यालय के अनुसार लगभग 18 लाख तीस हजार लोग पलायन कर पोलैंड गए हैं, जबकि लगभग साढ़े चार लाख लोग रोमानिया, तीन लाख तीस हजार लोग मोल्दोवा, दो लाख साठ हजार हंगरी और दो लाख दस हजार स्लोवाकिया तथा एक लाख चालीस हजार लोग पलायन कर रूस गए। प्रवक्ता मैथ्यू सॉल्टमार्श ने कहा कि तीन लाख से अधिक लोग पड़ोसी देशों से होकर पश्चिमी यूरोप पलायन कर गए हैं। टेलीविजन पर एक सजीव समाचार प्रसारण को बाधित कर युद्ध विरोधी प्रदर्शन करने वाली एक रूसी पत्रकार को हर्जाने का दंड दिया गया है। महिला पत्रकार ने कहा कि उससे 14 घंटों से अधिक पूछताछ की गई। सोमवार को पत्रकार मारिना ओवस्यानिकोवा युद्ध रोको चिल्लाते हुए एक समाचार प्रस्तुतकर्ता के पीछे आ गई थी। उसने एक तख्ती पकड़ी हुई थी जिस पर लिखा था, मत प्रचार पर विश्वास नहीं करो, ये लोग यहाँ आपसे झूठ बोल रहे हैं।
इसके बाद ओवस्यानिकोवा को हिरासत में लेकर उससे 14 घंटों से अधिक पूछताछ की गई। मंगलवार को वो न्यायालय में हाजिर की गई, जहाँ उसे दोषी करार देते हुए उस पर तीस हज़ार रूबल या लगभग 280 डॉलर का जुर्माना लगाया गया। ओवस्यानिकोवा ने पत्रकारों को बताया कि वो दो दिनों से सोई नहीं है और ये उसके जीवन के सबसे कठिन समय में से एक है। उसने कहा कि मित्रों और संबंधियों से संपर्क करने और कानूनी सहायता प्राप्त करने से भी उसे रोका गया था। उसने ज़ोर देकर इस कृत्य की अकेले ज़िम्मेदारी लेते हुए अंग्रेज़ी में कहा, ये मेरा युद्ध विरोधी निर्णय था। मैंने ये निर्णय स्वयं लिया क्योंकि मुझे रूस द्वारा आक्रमण आरंभ किया जाना पसंद नहीं। ये वास्तव में बहुत भयावह था। ओवस्यानिकोवा के पिता उक्रेनी और माँ रूसी हैं। वो रूस के लोक प्रसारक टेलीविज़न में संपादक है और उसने कहा कि क्रेमलिन के प्रचार का प्रसार करने का उसे अफसोस है। रूस में सोशल मीडिया के माध्यम से उसके इस कदम के प्रति समर्थन बढ़ रहा है। देश के राष्ट्रपति प्रवक्ता दमित्री पेस्कोफ ने बुधवार को इसका उल्लेख करते हुए कहा कि जहाँ तक इस महिला की बात है तो ये गुंडागर्दी है। पेस्कोफ ने कहा कि क्रेमलिन को इससे कोई अंतर नहीं पड़ता। एक सर्वेक्षण में पता चला है कि रूस में व्यापार कर रही लगभग 20 प्रतिशत प्रमुख जापानी कंपनियाँ यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के बाद रूस में अपना संचालन रोक रही हैं। साख अन्वेषण करने वाली एक निजी कंपनी तेइकोकू डाटा बैंक ने जापान के प्रमुख शेयर बाजारों में सूचीबद्ध एक सौ अड़सठ जापानी कंपनियों पर किए गए सर्वेक्षण के नतीजे जारी किए। सैंतीस कंपनियों या सर्वेक्षण में शामिल 22 प्रतिशत कंपनियों ने मंगलवार तक रूस में संचालन को स्थगित करने के अपने निर्णयों की घोषणा की है। साख अन्वेषण कंपनी का कहना है कि कई कंपनियाँ रूस पर लागू प्रतिबंधों के बाद पुर्जों की खरीद, संचालन या अन्य व्यावसायिक व्यवधानों के बारे में उपजे भ्रम का हवाला दे रही हैं। अन्वेषण कंपनी के अनुसार कुछ आलोचक जापानी कंपनियों की आईटी दिग्गज एप्पल, फर्नीचर निर्माता आइकिया तथा अन्य अंतर्राष्ट्रीय दिग्गज नामी कंपनियों से तुलना कर रहे हैं, जिन्होंने मानवीय आधार पर रूस में अपना संचालन रोक दिया है। शोध कंपनी का कहना है कि यदि ये संघर्ष लंबा चलता है तो नकारात्मक छवि से बचने के लिए और अधिक जापानी कंपनियाँ रूस में अपने संचालन को स्थगित करने का विकल्प चुनेंगी।
समाचारों में आपका फिर से स्वागत है। जापान के 18 प्रीफेक्चरों में लागू कोरोना वायरस संबंधी अर्ध आपातकाल उपाय योजनानुसार हटा लिए जाएँगे। ये अर्ध आपातकाल 21 मार्च को समाप्त होने वाला है। अर्ध आपातकाल टोक्यो और ओसाका सहित जापान के कुछ सबसे बड़े प्रीफेक्चरों में लागू है। सरकार का कहना है कि संक्रमण मामलों की संख्या और चिकित्सा प्रतिष्ठानों की स्थिति पर विचार उपरांत वो अर्ध आपातकाल हटाएगी। सरकार की योजना पर चर्चा के लिए विशेषज्ञ बृहस्पतिवार को मुलाकात करेंगे। 8 जनवरी के बाद पहली बार जापान के किसी भी हिस्से में अर्ध आपातकाल प्रभावी नहीं रहेगा। जापान के प्रधानमंत्री किशिदा फुमियो ने उत्तर कोरिया द्वारा अपहृत जापानी नागरिकों के मुद्दे को सुलझाने के लिए प्रत्येक अवसर का उपयोग करते हुए यथासंभव प्रयास करने का संकल्प व्यक्त किया है। किशिदा ने बुधवार को अपहृतों के परिजनों से भेंट की। उन्होंने परिजनों की कार्य योजना स्वीकार की, जिसमें सभी अपहृतों को उनके माता पिता के जीवित रहते जल्द से जल्द स्वदेश लाने की बात कही गई है। अपहृत जापानी नागरिक योकोता मेगुमी के छोटे भाई योकोता थाकुया ने ईजुका शिगेओ के स्थान पर परिजनों के समूह के प्रमुख का कार्यभार संभाला है। ईजुका शिगेओ का पिछले वर्ष दिसंबर में निधन हो गया था। प्रधानमंत्री किशिदा ने दिवंगत ईजुका के शब्दों, कभी हार न मानेंगे, हार नहीं सकते को ध्यान में रखते हुए प्रयास जारी रखने का प्रण लिया। प्रधानमंत्री ने अपहरण मुद्दा सुलझाने के लिए बिना शर्त उत्तर कोरियाई नेता किम जोंग उन का सामना करने का दृढ़ संकल्प भी स्पष्ट किया। योकोता ने सरकार से अपील की कि माता पिता के जीवित रहते सभी अपहृतों की तत्काल वापसी के लिए वो ठोस रणनीतियों और कार्यनीतियों सहित दिशा, समय सारणी और समय सीमा पेश करे। बैठक के बाद परिजनों ने संवाददाता सम्मेलन आयोजित किया। योकोता ने कहा कि अपहृतों के वृद्ध हो रहे अभिभावकों के पास ज़्यादा समय नहीं है। उन्होंने साथ ही कहा कि सभी परिवार चाहते हैं कि सरकार उनके प्रियजनों को घर लाने के यथासंभव प्रयास करे। उन्होंने प्रधानमंत्री से आग्रह किया कि वे इस मुद्दे पर उत्तर कोरियाई नेता को कड़ा संदेश भेजें। जापान के समुद्री आत्मरक्षा बल के दो जहाज़ दक्षिणी कंबोडिया में सामरिक रूप से महत्वपूर्ण एक बंदरगाह पर पहुँचे हैं। सुरंग भेदी पोत उरागा और हिरादो ने मंगलवार को सिहानूकविल बंदरगाह में प्रवेश किया। आगमन समारोह में जापान के राजदूत मिकामी मासाहिरो ने कहा कि इस समूचे क्षेत्र में शांति, स्थिरता और समृद्धि लाने के लिए दोनों देश और निकटता से सहयोग कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि नियम आधारित अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था सुनिश्चित करते हुए ऐसा किया जा सकता है ताकि मुक्त एवं खुले हिंद प्रशांत क्षेत्र की रचना की जा सके।
कंबोडिया के उप प्रधानमंत्री एवं रक्षा मंत्री टियाबान ने जहाज़ों के आगमन का स्वागत किया। उन्होंने कहा कि इसका उद्देश्य द्विपक्षीय रक्षा सहयोग को सुदृढ़ करते हुए उसका विकास करना है। सिहानुकविल दक्षिण चीन सागर के निकट स्थित है, जहाँ चीन अपनी समुद्री गतिविधियाँ बढ़ा रहा है। हाल के वर्षों में चीन से निवेश के ज़रिए इस शहर का काफ़ी विकास हुआ है। अमेरिका ने इस शहर में एक कंबोडियाई नौसेना छावनी को लेकर गंभीर चिंता व्यक्त की है कि चीनी सेना वहाँ एक संरचना का निर्माण कर रही है। बंदरगाह पर तीन दिन रुकने के दौरान जापान के समुद्री आत्मरक्षा बल के कुछ सदस्य इस छावनी का दौरा करेंगे। जापानी खिलौना कंपनी तोमी ने चाँद की सतह के अन्वेषण के लिए ट्रांसफॉर्मर यानी रूपांतरणीय प्रकार के एक लघु रोबोट का अनावरण किया है। सोरा क्यू नामक इस रोबोट का व्यास केवल लगभग 8 सेंटीमीटर और वज़न करीब 250 ग्राम है। तोमी जापान अंतरिक्ष अन्वेषण एजेंसी यानी जाक्सा और सोनी समूह सहित अन्य भागीदारों ने इसके विकास में छह वर्ष लगाए हैं। अंडाकार रोबोट का आवरण फैलकर पहियों का रूप ले लेता है, जिससे वो चाँद की सतह पर चल फिर सकता है। सोरा क्यू में आगे और पीछे छोटे छोटे कैमरे लगे हैं, जिससे वो चाँद की छवियाँ पृथ्वी पर भेज सकता है। तोमी कंपनी के एक कर्मचारी ने प्रसन्नता व्यक्त करते हुए कहा कि कंपनी की खिलौना बनाने की तकनीक आकार और वज़न कम करने में सहायक रही, जो अंतरिक्ष अन्वेषण रोबोट के लिए आवश्यक है। विकासक अगले 12 महीनों में रोबोट को दो बार चाँद पर भेजना चाहते हैं ताकि उसकी चंद्रान्वेषण क्षमताओं का परीक्षण किया जा सके।
और अब आज के प्रमुख समाचार एक बार फिर। यूक्रेन पर रूसी आक्रमण के विरोध में जापान द्वारा रूस पर थोपे गए प्रतिबंधों में इजाफा करते हुए जापान सरकार व्यापार के लिए रूस को प्रदत्त सबसे पसंदीदा राष्ट्र का दर्जा रद्द करेगी। प्रधानमंत्री किशिदा फुमियो ने बुधवार शाम एक समाचार सम्मेलन में ये खुलासा किया। इस कदम से जापान को होने वाले रूसी आयात पर अधिक शुल्क प्रभावी होंगे। जापान ने रूस को होने वाले अर्धचालकों और अन्य उन्नत प्रौद्योगिकी उत्पादों के निर्यात पर पहले ही प्रतिबंध लगाया हुआ है। मध्य यूरोप के तीन देशों के नेताओं ने वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की से मिलने के लिए कीव की यात्रा कर यूक्रेन के प्रति अपना समर्थन दर्शाया है।
चेक गणराज्य, पोलैंड और स्लोवेनिया के प्रधानमंत्रियों ने रेलगाड़ी से ये यात्रा की। तीनों देश यूरोपीय संघ के सदस्य हैं। उन्होंने पहले यूरोपीय संघ के अन्य नेताओं से परामर्श किया था और यूक्रेनी संप्रभुता और स्वतंत्रता के लिए संपूर्ण संघ के समर्थन की पुष्टि करने के उपाय के रूप में इस यात्रा का निर्णय लिया। जेलेंस्की ने आभार व्यक्त करते हुए इस यात्रा को समर्थन का एक शक्तिशाली प्रमाण बताया। पोलैंड के प्रधानमंत्री मैट्यूज मोराविकी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया कि कीव वो स्थान है जहां भविष्य अधर में है।
जापान के 18 प्रीफेक्चरों में लागू कोरोना वायरस संबंधी अर्ध आपातकाल उपाय योजनानुसार हटा लिए जाएँगे। ये अर्ध आपातकाल 21 मार्च को समाप्त होने वाला है। अर्ध आपातकाल टोक्यो और ओसाका सहित जापान के कुछ सबसे बड़े प्रीफेक्चरों में लागू है। सरकार का कहना है कि संक्रमण मामलों की संख्या और चिकित्सा प्रतिष्ठानों की स्थिति पर विचार उपरांत वो अर्ध आपातकाल हटाएगी। सरकार की योजना पर चर्चा के लिए विशेषज्ञ बृहस्पतिवार को मुलाकात करेंगे। 8 जनवरी के बाद पहली बार जापान के किसी भी हिस्से में अर्ध आपातकाल प्रभावी नहीं रहेगा। इसी के साथ एनएचके वर्ल्ड जापान की हिंदी सेवा से समाचारों का ये अंक समाप्त होता है।